अस्सलाम welcome to Shinaya news. उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज 12 फरवरी 2021 यूके की अहम तरीन अपडेट्स लेकर आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुए हैं। इंग्लैंड असाइलम सीकर्स की फ़िक्र हुई ख़त्म, फैसला जारी, मुबारक हो। इंग्लैंड हेल्थ सेक्रेटरी की अवाम समेत गैर मुल्कियों से अहम अपील। स्कॉटलैंड का अमनेस्टी के हवाले से इलीगल इमिग्रेंट्स के लिए फ़ैसला। इटली वज़ीर आज़म ने भी सबको अच्छी खबर सुनाकर खुश कर दिया। तो इन तमाम ख़बरों की तफसीलात जानने के लिए आप सबसे हमेशा की तरह रिक्वेस्ट है कि वीडियो को मुकम्मल आखिर तक देखिएगा और आगे भी अपने दोस्तों के साथ भी वीडियो को शेयर कीजिए ताकि वो भी यूके और यूरोप के अहम तरीन हालात से बाखबर रह सकें। और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक लाजमी कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की अहम तरीन अपडेट को। सबसे पहली खबर को शामिल कर लेते हैं कि इंग्लैंड हेल्थ सेक्रेटरी की अवाम समेत गैर मुल्कियों से अहम अपील। जनूबी अफ्रीका में दरियाफ्त होने वाली कोरोना की नई शक्ल के बहुत ज़्यादा केसेस की तस्दीक के बाद इंग्लैंड में जहां डोर टू डोर टेस्टिंग मुहिम शुरू की जा रही है, वहीं सेक्रेटरी सेहत ने अवाम को ख़बरदार किया है कि वो मार्केटों से ताज़ा फल और सब्जियों की ख़रीदारी में इंतहाई एहतियात का मुजाहरा करें और मार्केटों का रुख करने की बजाय फ्रीज़रों और अलमारियों में स्टॉक को इस्तेमाल करने के लिए तरजीह दे। बरतानिया कोरोना की नई शक्ल सामने आने के बाद दबाव का शिकार है और इन्फेक्शन का फैलाव रोकने के लिए लोग खुद को घरों तक महदूद रखें और गैर ज़रूरी सरगर्मियाँ ख़त्म करके एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल करें। और इसके अलावा उन्होंने कहा है कि सुपर मार्केट के दुकानदारों का भी यही कहना है कि लॉकडाउन में ने माशी तौर पर शदीद मुश्किलात का सामना किया, मगर ताज़ा फलों और सब्जियों की फ़रोख्त से महरूम करना ज़्यादती होगी और ये इंतहाई सख्त तरीन पाबंदियों में शुमार होगी। सेक्रेटरी सेहत के बयान पर ख़रीदारों की बड़ी तादाद ने इनके ख़यालात से इत्तफाक ना करते हुए कहा है कि कोरोना बहरान के दौरान एहतियात लाजमी। उनका कहना था कि हमें ताज़ा खाने और सब्जियों के लिए मार्केट का रुख करना ही पड़ता है और हर एक को घर में तमाम सहूलियात मयस्सर नहीं हैं। हफ्ते में कम से कम एक बार ख़रीदारी के लिए बाहर जाना पड़ता है। मशवरे को तनकीद का सामना है। लोगों की बड़ी तादाद ने इस बारे में तनकीद की है। उन्होंने कहा है कि पिछले हिस्सों में यानी कि पिछले लॉकडाउनों में उन्होंने भी शदीद मुश्किलात का सामना किया है। वो अब ज़रूरियात का सामान ही घर लाते हैं जिसके लिए उन्हें मार्केट का रुख करना पड़ता है। हम कोरोना लॉकडाउन की पाबंदियों के बाइस पहले ही बहुत कुछ तर्क कर चुके हैं। अपने अजीज़ों अकराब और दोस्तों अकराब से दूर और घरों पर मुफीद होकर रह चुके हैं। अब हम सब्जियों और फल फ्रूट की ख़रीदारी के बगैर नहीं रह सकते। शहरियों का ये कहना था सब कुछ ऑनलाइन ख़रीदना नामुमकिन है, इसलिए उन्होंने इस फैसले को रद्द करते हुए कहा है कि हमें ये फ़ैसला मंजूर नहीं है। अगली खबर की जानिब, जो कि इंग्लैंड में असाइलम सीकर्स की फ़िक्र हुई ख़त्म, फ़ैसला जारी कि आप लोग जानते ही हैं कि काफ़ी टाइम से असाइलम सीकर्स को लेके ऐसे वाक़यात यानी कि उनको काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ा, जिसके बाइस यूके होम ऑफिस पर बहुत ज़्यादा तनकीद। इसके बाइस यूके होम ऑफिस पर बहुत ज़्यादा तनकीद नेशनल और इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से इन पर की गई। तो अब इसी तरह होम ऑफिस पे प्रेशर बिल्ड हुआ है और इनको कहा गया है कि अब मज़ीद इस तरह का बर्ताव और बुरा सलूक उन असाइलम सीकर के साथ ना किया जाए, जिसकी वजह से असाइलम सीकर को इस तरह का एहतजाज करना पड़े। और अब मज़ीद इसी हवाले से नई और अच्छी अपडेट ये जारी हुई है कि यूके में जो अपोजिशन पार्टीज़ और पार्लियामेंट के एमपीज़ की जानिब यानी कि इनके प्रेशराइज करने के बाद अब ऐसे इंस्पेक्टर्स को इस तमाम सिचुएशन के हवाले से बताया गया है जिनका काम ये होगा कि वो असाइलम सीकर्स के बारे में कार्रवाई करेंगे, ख़ास करके असाइलम सीकर की जहाँ पे रिहाइश यानी कि जहाँ पे वो रह रहे होंगे। तो अब ये इंस्पेक्टर्स ऐसी तमाम रिहाइश गाहों पर विज़िट करेंगे जहाँ पे इन असाइलम सीकर्स को होम ऑफिस ने अभी पनाह दी हुई है। तो अब हर लिहाज से ये ज़िम्मेदारी इन इंस्पेक्टर्स को दी दे दी जाएगी कि आया जिन कैंप्स में के आर्मी बैरिक्स में असाइलम सीकर्स को पनाह मिली है तो वहाँ का माहौल और इनके लिए खाने पीने का सारा निज़ाम कैसा है और ये रिहाइश इनके लिए सही है या नहीं, इस तरह का सारा प्रोसीजर देखा जाएगा। ये असाइलम सीकर्स के लिए एक अच्छी खुशखबरी है। तो अब शामिल करते हैं अगली खबर को। स्कॉटलैंड में मौजूद इलीगल इमिग्रेंट्स के लिए अच्छा फैसला आ सकता है। अभी अगर स्कॉटलैंड में देखा जाए तो जहां पे इन्हें वर्कर्स की शॉर्टेज का सामना है और वहां पे ही स्कॉटलैंड में बर्थ रेट यानी कि नौजवान नस्ल की भी शॉर्टेज है और इसी तरह आने वाले दिनों में एक काफ़ी बड़ी तादाद पेंशन वालों की भी होने जा रही है और इसलिए स्कॉटलैंड अपना एक नया इमिग्रेशन सिस्टम लॉन्च करने जा रहा है। और अब इस तमाम की तमाम सूरत हाल के बायस स्कॉटलैंड की जानिब से अमनेस्टी को लेके काफ़ी ज़्यादा चर्चे और न्यूज़ इसके बारे में सरगर्म है, क्योंकि अभी स्कॉटलैंड में काफ़ी बड़ी तादाद में इलीगल अनडॉक्यूमेंट इमिग्रेंट्स मौजूद हैं और इसलिए स्कॉटलैंड ये चाहता है कि हम इस तमाम कमी यानी कि शॉर्टेज का स्कॉटलैंड में मौजूद इलीगल इमिग्रेंट्स के तहत हल करें, यानी कि इनको लीगल करें ताकि फिर वो इनसे टैक्स वसूल करके और इस बड़े क्राइसिस से बाहर निकल सकें।
इसके अलावा अभी जैसा कि स्कॉटलैंड में मई के महीने वोटिंग का सिलसिला शुरू होगा और अगर ये रिफरेंडम हो जाता है और स्कॉटलैंड यूके से अलहदा हो जाता है तो फिर स्कॉटलैंड में इलीगल इमिग्रेंट्स की राहें मज़ीद हमवार हो जाएंगी, यानी कि इलीगल इमिग्रेंट्स के काफ़ी ज़्यादा चांसेस लीगल होने के हो जाएंगे। कि इस हवाले से जब स्कॉटलैंड की मिनिस्टर्स की जानिब से पूछा गया है तो उनका भी यही कहना था कि यानी कि वो भी इस हक में है कि इस कमी को पूरा करने के लिए हमें ना तो दूसरे ममालिक से वर्कर्स को बुलवाना चाहिए, बल्कि यही से स्कॉटलैंड में मौजूद जो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं, यानी कि जो इलीगल लोग हैं, उनको लीगल करके इस शॉर्टेज को पूरा किया जाए। और इस हवाले से स्कॉटलैंड की जानिब से एक प्लान भी बनाया जा रहा है, लेकिन जो यूके के प्राइम मिनिस्टर हैं वो इस रेफरेंडम के हक में नहीं है। और अगर देखा जाए तो स्कॉटलैंड की अवाम और गवर्नमेंट ये यही चाहती है कि जब से यूके में ये ब्रेग्जिट हुआ है जो कि स्कॉटलैंड नहीं चाहता था, तो अब इसलिए वो इस रेफरेंडम के हक में हैं ताकि स्कॉटलैंड अलहदा होकर अपने कवानीन और लॉज बना के काम करे। तो अब इस हवाले से देखना ये है कि आया ये रेफरेंडम होता है या नहीं। अगर तो ये रेफरेंडम हो जाता है तो फिर स्कॉटलैंड में मौजूद इलीगल इमिग्रेंट्स के लिए राह हमवार हो जाएगी। तो इसके बारे में जो भी न्यूज़ आएगी वो आप लोगों के साथ शेयर कर दी जाएगी। अब अगली खबर को शामिल कर लेते हैं कि इटली वज़ीर आज़म ने भी सबको अच्छी खबर सुनाकर खुश कर दिया। इटली के नामजद वज़ीर आज़म ने मुल्क में रहने वालों को खुशखबरियाँ सुना दी। मुलाजमतों, टैक्स, माशियत और कोरोना समेत अहम उमूर पर पॉलिसी तैयार कर ली है, जिससे इटली में रहने वालों की ज़िंदगियाँ आसान हो गई। उन्होंने कहा है कि इटली की माशियत बुहरानों से बच सकती है और तरक्की की नई राहें खुल सकती हैं। न्यूज़ के मुताबिक इतालवी वज़ीर आज़म ने हुकूमत संभालने से कबल ही पॉलिसी तैयार कर ली। मुलाकात करने वाले सियासी रहनुमाओं को उन्होंने बताया कि वो कोई नया टैक्स नहीं लगाएंगे, बल्कि इस्लाहात के ज़रिए टैक्स चोरी रोकी जाएगी। उन्होंने कहा है कि शहरियों के लिए कोरोना वैक्सीन का इंतज़ाम कर लिया है और आने वाले दिनों में वैक्सीनेशन मुहिम तेज़ हो जाएगी। इसके अलावा रहनुमाओं को बताया है कि इनकी तवज्जो बेरोज़गारी पर काबू पाने पर होगी। ये थी आज की अहम तरीन अपडेट्स जो आप लोगों के साथ मुकम्मल डिटेल के साथ शेयर की गई हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपके इल्म में इजाफ़ा हुआ होगा और आज की अपडेट्स यूके की और यूरोप की आपको पसंद आई होगी। इसी के साथ फिर मिलती हूँ मैं आप सबसे किसी लेटेस्ट अपडेट में। तब तक आप सब अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you. खुदा हाफिज़।